प्रोडूसर मधू मंटेना और डिरेक्टर नितेश तिवारी की अपकमिंग फिल्म रामायन इन दिनों खासा सुर्च हमें इस मोस्ट अवेटेट फिल्म को मधू मंटेना बड़े स्तर पर बनानी की तैयारी में फिल्म में भगवान राम के किरदार के लिए महेश बापु और रावन के रोल के लिए रितिक रोशन का नाम सामने आ रहा है वही फिल्म में माता सीता के रोल के लिए अभी तक दिपिका पादुकोन का नाम सामने आ रहा था लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि मधु मंटेना के इस फिल्म में दिपिका पादुकोर ने बलकि करीना कपूर खान नजर आने वाली इतना ही नहीं सुनने में आया है कि इस फिल्म के लिए करीना कपूर खान को 12 करोड रुपे दिये जा रहा है रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि मधु मंटेना ने दिपिका को खटा कर रामाएंड में करीना कपूर खान को मा सीता के किरदार के लिए फाइनल किया करीना कपूर खान की सीता बनने की खबरें काफी पहले से मीडिया में पहले रिपोर्ट्स थी कि SS राजमॉली के पिता विजेन प्रसाद की फिल्म सीता दे इंकारनेशन में करीना कपूर खान मुख्य भूमिका में नज़र आएंगे सुनने में आ रहा था कि इस फिल्म के लिए करीना कपूर खान को ही सीता के किरदार के लिए अप्रोच किया गया है ऐसे में अब देखना होगा कि बेबो इन दोनों ही फिल्मों में से किस फिल्म की सीता बनना पसंद करेंगी वैसे बीते दिनों ही खबर आई थी कि रितिक रोशन के रावन गेट अप के लिए फिल्मेकर्स ने हॉलिवुड फिल्म अवतार के कॉस्ट्यूम डिजाइनर को चुना जो उनके लुक को डिजाइन करेंगे जबकि श्रीराम के रोल में महेश बाबु की एंटरी की खबरों ने पहले ही फिल्म इंडस्री में काफी हलचल मचा रखी और अब करीना कपूर खान के एंट्री की खबरे इस फिल्म के लिए दर्शुकों का क्रेज बढ़ा रही हाला कि अभी तक इन खबरों पर ओफिशल अनाउंस्मेंट नहीं लेकिन ये लगभग तैम आना जा रहा है कि दिपिका को इस बड़ी फिल्म से बाहर कर दिया गया अब तक होती है वैसे आपको क्या लगता है सीधा के रोल में दिपिका और करीना में से कौन ज्याधा परफेक्ट लगेगा हमें कमेंट करके जरूर करें बादे लेकिन लगभग बादे लेकिन अजया है